नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम इतिहास के पन्नों से। दर्शकों, हम सभी जानते हैं कि हमारे काले पानी का इतिहास काफ़ी प्राचीन काल से ही अद्भुत और अविस्मरणीय रहा है। चाहे राष्ट्रीय स्मारक सेलुलर जेल से लेकर इसके हर एक कोने में अपना ही एक अलग इतिहास है। तो इतिहास के पन्नों में आज हम जानेंगे चाथम द्वीप के इतिहास के बारे में और हमें जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ उपस्थित है डॉक्टर प्रणब कुमार सरकार जी। डॉक्टर प्रणब कुमार सरकार पोर्ट ब्लेयर स्थित एक प्रसिद्ध इतिहासकार, मानव विज्ञान और लेखक है। डॉक्टर सरकार ने अंडमान के इतिहास और जनजातीय मुद्दों के विभिन्न मुद्दों पर शोध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो सरकार जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि ये जो हमारा चाथम द्वीप है, इसका नाम कैसे पड़ा?
जी, ये बिल्कुल ही प्रथम प्रश्न है और बिल्कुल महत्वपूर्ण प्रश्न है। यह है कि चाथम, क्योंकि रॉस को सभी जानते हैं कि सर्वेयर के नाम पर पड़ा है, वाइपर शिप के नाम पर पड़ा है, तो चाथम के बारे में अभी भी भ्रांतियां लोगों में है। तो ये बड़ा अच्छा अवसर है इस मंच पर मैं दर्शकों के लिए बताना चाहता हूँ कि चाथम जो था, ये इसका इतिहास बहुत पुराना है। जितना हम लोग मानव से, जो सेटलमेंट का इतिहास है अंडमान में, उतना ही पुराना चाथम का इतिहास है। और चाथम द्वीप जो है, जब आर्चीबाल्ड ब्लेयर, जिसके नाम से पोर्ट ब्लेयर पड़ा था, जब ये यहाँ पर आए थे 1789 में, तो उस समय जो है एक सेफ हार्बर की के उद्देश्य से ये चाथम द्वीप में वो लोग बसे थे। 119 लोग थे उस समय।
अच्छा।
तो 119 लोगों को लेकर 1789 में आए थे। और उस समय चाथम द्वीप का नाम था मार्क आइलैंड, M A R K, Mark Island था, चाथम नहीं था।
अच्छा। hmm.
और लोग कहते हैं कि चाथम जो है इंग्लैंड में एक शहर है, एक डॉकयार्ड है, एक हार्बर है, उसके नाम पर पड़ा है। बहुत सारे लोग मेजोरिटी में यही बोलते हैं। लेकिन वो उसका वो जो चाथम नाम जो था, जो था वो 1836 में हुआ था नामकरण। तो ये तो 1789 की बात है। तो 1789 में ब्लेयर ने अपने जितने भी लिखा है कुछ भी, तो उसने चाथम का जिक्र नहीं किया, उसने मार्क आइलैंड का जिक्र किया। और चाथम का जिक्र उसे 1991 में किया है। और उसी अवधि के दौरान न्यूजीलैंड के पास में एक छोटा सा आइलैंड जो है, ब्रिटिश जो सर्वे शिप था एच एम एस चाथम, उन्होंने खोज की थी उस शिप ने। और वहाँ उस समय ये प्रवृत्ति थी कि जो भी नए नाम हैं वो या तो सर्वेयर के नाम पर होता था या ब्रिटिश जहाज के नाम पर होता था। जैसे वाइपर है, अटलांटा पॉइंट है, अटलांटा जहाज का नाम था ब्लेयर के टाइम का, वाइपर है, एरियल बे जो है जो डिगलीपुर के पास में एरियल बोट का नाम था।
और ऐसे बहुत सारे बोट के नाम हैं, शिप्स के नाम। तो उस चाथम का नाम जो है, क्योंकि उसी दौरान वो ब्रिटिश कॉलोनी नया था और ये भी ब्रिटिश कॉलोनी नया था, तो इसने चाथम किया, नाम रखा।
अच्छा।
ये मेरी ऐतिहासिक एक एनालिसिस है। और ये चाथम जो है उसके बाद में ये लोग जो है 1789 में चाथम आ गए, 92 तक थे। तो उसके बाद में उस समय जो, जो कॉर्नवालिस थे, हमारे वायसराय थे, ब्रिटिश वायसराय, कॉर्नवालिस का भाई यहाँ था, कॉमोडोर कॉर्नवालिस। तो वो एक सर्वे के लिए डिगलीपुर की तरफ गया तो उनको वो हार्बर बहुत अच्छा लगा, वहाँ का जो एरियल बे का हार्बर है। तो वहाँ पर जाके उन्होंने ये चाथम को, पोर्ट कॉर्नवालिस को उन्होंने प्रपोज किया अपने अथॉरिटी को कि ये शिफ्ट किया जाए वहाँ पे। तो पोर्ट कॉर्नवालिस यहाँ के चाथम द्वीप से उठकर वहाँ पोर्ट कॉर्नवालिस शिफ्ट हो गया और साथ में चाथम भी शिफ्ट हो गया।
अच्छा।
जी हाँ, वहाँ पे भी चाथम एक द्वीप है जिसका नाम अभी बदल गया है, लोग बहुत कम लोग जानते हैं कि वो द्वीप चाथम है, लेकिन वहाँ पे भी है।
अच्छा।
तो ऐसे करके चाथम का नाम पड़ा।
जी, तो यहाँ पर जो है लोग कब से बसना शुरू हुए?
जी, अभी जैसे मैंने बताया कि 1789 से शुरू हो गया था, और क्योंकि इससे पहले तो लोग आते थे होंगे, जहाँ से उतरते थे होंगे, पानी या लकड़ी उकड़ी की तलाश में आते थे होंगे, लकड़ी काट कर जाते थे होंगे।
हम्म। दौरा करके?
लेकिन व्यवस्थित रूप से एक सेटलमेंट जो था चाथम में 119 लोगों को लेकर सत्रह सौ अस्सी नौ में हुआ था।
जी।
उसके बाद में जैसे मैंने कहा कि ये शिफ्ट हो गया था डिगलीपुर के पास में जो है वहाँ पे पोर्ट कॉर्नवालिस, लेकिन वहाँ उनका जो जो कैलकुलेशन था काफ़ी गलत था।
हम्म।
उन्होंने सोचा कि ये काफ़ी सुंदर जगह है, ये इस जगह से वो जगह ज़्यादा अच्छा है, हवादार जगह है, लेकिन वहाँ जो है एक बारिश के सीज़न में 50 से ज़्यादा लोग मारे गए।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो इतना अनहेल्थी सिचुएशन था, मलेरिया में लोग मरते थे और जो समुद्री हवाएं काफ़ी खतरनाक तरीके से इनको बीमार करती थी। तो इस सब कारण से कॉस्टली सेटलमेंट हो गया था। तो 1796 सिर्फ सात साल का ये सेटलमेंट रहा, पहला सेटलमेंट अंडमान का। तो 1796 में वो एबोलिश हो गया, वहाँ से एबंडेंट हो गया।
हम्म हम्म।
इसके बाद में पूरा अंडमान जो है एकदम साइलेंट जोन में था, मतलब कोई एकदम मौन अवस्था में था। इसके बाद में जो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ, उस विद्रोह के बाद में ये निश्चय किया गया था कि, कि इन जो क्रांतिकारियों को कुछ ज़्यादा कड़ी सजा दी जाए, मुख्य भूमि भारत से इनको हटाकर थोड़ा दूर रखा जाए। तो उस उद्देश्य से इन्होंने एक अंडमान कमेटी बनाई, यह पेनल सेटलमेंट के उद्देश्य से।
हम्म।
अंडमान कमेटी जो थी वो अठारह सौ सत्तावन को वहाँ से निकली और उसके प्रेसिडेंट थे फ्रेडरिक जॉन मोवेट, जिसके नाम से पोर्ट मोवेट है।
जी जी।
तो मोवेट आए और उसके साथ में हमारे कोलब्रुक आए थे जो अच्छे लिंग्विस्ट थे, एक यंग ऑफिसर थे। ये लोग आए, तो हीथकॉट आए थे, तो ये लोग आए, इन लोगों ने सर्वे किया, उसके बाद रिकमेंडेशन किया उस रिकमेंडेशन के बेसिस में 10 मार्च अठारह सौ अट्ठावन को 200 कैदियों के साथ में जेपी वाकर यहाँ आए, चाथम में पदार्पण किया।
अच्छा।
और इसीलिए उस जगह को आज भी हम लोग वहाँ पे एक मेमोरियल आप देखेंगे कि अंडमान डे मनाते हैं। और उन्हीं कैदियों के, उन्हीं जो स्वतंत्रता सेनानियों के और उसके बाद के आने वालों के वंशज आज भी लोकल बोन कहलाते हैं।
हम्म हम्म।
तो इस तरह से सेटलमेंट, पहला सेटलमेंट और ये दूसरा सेटलमेंट।
दूसरा।
तो ये दूसरा सेटलमेंट चाथम में हुआ था और ये चाथम का वो सेटलमेंट धीरे धीरे आगे बढ़ता गया। उसके बाद में वो चाथम का सेटलमेंट जो है हेडक्वार्टर जो है रॉस आइलैंड में चला गया। चाथम में पानी की कमी थी तो रॉस आइलैंड में हेडक्वार्टर बना दिया गया।
हम्म हम्म।
फिर मुख्य भूमि जो अंडमान के मुख्य भूमि में यहाँ कुछ जंगलों को सफाई करके यहाँ कुछ सेटलमेंट किए गए। उसके बाद सेटलमेंट बढ़ते गए। चाथम में सिर्फ मिल का काम होता था और दूसरे काम होते थे। तो इस तरह करके ये जो सेटलमेंट है इसका विस्तार हुआ।
तो ये तो आपने बताया चातम द्वीप के बारे में। हम जानना चाहेंगे ये जो चातम सौ मील की शुरुआत है ये कैसे हुई?
जी जी जी। हाँ, आजकल जो है सौ मील के बारे में लोग ज़्यादा चर्चा करते हैं।
सौ मील के जी जी।
सौ मील है, इसका इतिहास 1919 से शुरू होता है।
1919 से जी।
1919 से। 1919 में उन लोगों ने देखिए, उस समय उन लोगों ने ब्रिज बनाया, छोटा सा ब्रिज बनाया गया था लोगों के चलने के लिए और ट्रॉली लाइन थी 1919 में।
अच्छा।
उसके बाद में 1930 के आसपास में टू लेन ब्रिज बनाई गई और उस समय जो थे माइकल लॉयड फेरार थे चीफ कमिश्नर अंडमान के, और माइकल लॉयड फरार काफ़ी लंबे वर्षों तक यहाँ पे चीफ कमिश्नर थे और उनके प्रयासों से वो ब्रिज बना और लकड़ी वगैरह का ब्रिज बना था।
हम्म हम्म।
और मैं दर्शकों के लिए बताना चाहूँगा कि इन लोगों ने उसमें काम किया था।
हम्म हम्म।
और ब्रिज बनाते समय चाटम का इंचार्ज था बॉनिंगटन, तो बॉनिंगटन और साथ में मोविन नाम के एक थे अफसर और बाकी जो, जो वर्कर्स हैं, इनके प्रयासों से चाथम के मुहाने से शुरू हुआ ब्रिज और हेडो के मुहाने से, जहाँ पे आज चाथम का पुलिस स्टेशन है, उस मुहाने से इन लोगों ने शुरू किया।
हाँ।
कॉन्टिन नाम के एक अफसर थे और डिलानी नाम के एक अफसर थे, और कॉन्टिन और डिलानी और वर्कर्स, इन लोगों ने इस सिरे से शुरू किया और जाके बीच समुद्र में इन लोगों ने मिला दिया।
अच्छा।
और डिलानी का नाम था, वो मैं उल्लेख करना चाहूँगा, कोई दो भाई थे, जो एक जॉन डिलानी थे, वो डिप्यूटी जेलर थे, जो आज जो सेलुलर जेल का जो पहली इमारत आप देखते हैं, पहले ऊपर में उसका ऑफिस था, और उन्होंने अपने भाई को लाया पैट्रिक डिलानी को, और वो डिलानी जो है पैट्रिक डिलानी सेटलमेंट के लिए काफ़ी ये था, इंजीनियरिंग क्वालिटी थी उनमें।
जी। हम्म हम्म।
तो डिलानीपुर आज का जो अंडमान में जो पोर्ट ब्लेयर में है वो उनके नाम से है। जो हम लोग जब इस स्टूडियो सब आते समय ये पास में ही है डिलानीपुर, तो आप देखेंगे कि एक छोटी सी कॉलोनी है, वो डिलानी का नाम का है, वो 1930 के आसपास है।
अच्छा। हम्म हम्म।
और इस 1930 21 अप्रैल के दिन में ये ब्रिज का उद्घाटन हुआ और गाड़ी आई थी, आ, फरार थे चीफ कमिश्नर, उनकी मिसेस थी और बाकी अफसर थे, बॉनिंगटन थे, ये लोग जो है यहाँ पे उद्घाटन किए थे 1930 21 अप्रैल के दिन में।
जी। हम्म हम्म। जी।
तो इस प्रकार से ये चाथम जो ब्रिज है इसका आगे चलता रहा इसका।
तो जैसे कि आपने बताया कि 1919 में सौ मिल का निर्माण हुआ, तो ब्रिज कैसे, ब्रिज तो ये ब्रिज कैसे बनाया गया उस उस दौरान?
जी नहीं, सौ मिल नहीं है, ब्रिज। जी ब्रिज देखिए वो उस तरफ से एक तो चाथम में ही लकड़ी उपलब्ध थी और यहाँ पे क्वारी हिल थी, तो पत्थर के थ्रू से, जैसे कि पोनिस बे में एक पत्थर गड्ढा बोलते हैं, जो पत्थर गड्ढा लोग बोलते नहीं है, क्वारी हिल बोलते हैं, जो तमिजार संगम है उसके बैक साइड में जो क्वारी होती थी और कुछ ईंट के भट्टे थे, उन ईंट के भट्टे और इनको लेकर जो है ये ब्रिज का काम किया गया, निर्माण किया गया।
जी। जी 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 जी। हम्म। तो जापानियों के राज्य में इस द्वीप की क्या स्थिति रही?
जी देखिए, जापानीज पीरियड में जो चाथम जो था, क्योंकि चाथम एक हब था उस समय, काफ़ी ये होता था। सौ मिल जो था, इसका इतिहास जो था मैंने ब्रिज के कर दी है, अब मैं सौ मिल का करता हूँ।
आ, जी।
तो सौ मिल जो था इसका इतिहास अगर मैं रिकॉर्ड में देखता हूँ कि जब शुरू में जब आए थे, जब शुरू में आए थे अंग्रेज, तो उनको घर बनाने के लिए लकड़ी की ज़रूरत थी और शुरू में उनको लगा कि लकड़ी बहुत कम है, उतना उपयोगी लकड़ी नहीं है।
हम्म।
लेकिन बाद में धीरे धीरे पता चला यहाँ काफ़ी उपयोगी लकड़ियाँ मिलती हैं।
अच्छा।
जी, और उस अठारह सौ सत्तर का 1870 के रिकॉर्ड के हिसाब से जो मेरे पास में है, बर्मा टीक लाया जाते थे, इंपोर्ट होते थे।
हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद में उसी दौरान पड़ाक की खोज की, इन लोगों ने पड़ाक का पता किया।
अच्छा।
अब वो पड़ाक जो है एकदम हाई वैल्यूड पड़ाक हो गई। अब वो इंग्लैंड भी जाने लगा, न्यूयॉर्क भी जाने लगा, लंदन में बकिंघम पैलेस का में भी इसका उपयोग किया जाने लगा और ये लकड़ियों के काफ़ी बाहर एक्सपोर्ट होते थे। और उस काल में जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में नहीं थी, और ये जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट छोटा सा जो यूनिट था वो पीडब्ल्यूडी के अंडर में थी, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट।
अच्छा। हम्म हम्म।
आज जो अंडमान पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट कहते हैं, उस समय अंडमान नहीं लगती थी, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट जरूर थी, एग्जिस्टिंग थी। और वो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट का जो इंचार्ज था वो वाइपर में था, उसकी हेडक्वार्टर वाइपर में थी। और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अठारह सौ अस्सी तीन में हुआ। उसके बाद में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को सुनियोजित तरीके से चाथम सौ मिल का भार सौंपा गया और वो काम करने लग गया था। तो इस तरह करके चाथम सौ मिल का ये हुआ था।
तो हम जानना चाहेंगे कि चातम में जो रेलवे ट्रैक था उसका क्या इतिहास रहा?
रेलवे ट्रैक नहीं थी, रेलवे ट्रैक कभी नहीं थी।
हम्म।
मैंने कहा कि ट्रॉली लाइन थी, ट्रॉली लाइन थी, क्योंकि लकड़ियों को मुख्य भूमि यानी कि अंडमान के मुख्य भूमि हैडो और ये पूरा इलाके में वहाँ से यहाँ लाना, शिफ्ट करना है, तो वो ट्रॉली लाइन के थ्रू से लाया जाता था और धीरे धीरे वो ब्रिज हो गया।
हाँ, ट्रॉली लाइन की। जी। जी। तो वहाँ कितना टर्नओवर होता था उस समय जब चौथा चातम सौ मिल का निर्माण हुआ था?
जी देखिए, चाथम से बहुत जगह में, बहुत जगह में उसकी एक्सपोर्ट होती थी।
लकड़ियाँ। अच्छा।
और चाथम के 1925 के मेरे पास में एक छवि है उसमें उसके अनुसार उस, क्योंकि उसके साथ मेरे पास में उसके नैरेटिव्स हैं, तो वो एक ऑस्ट्रेलियन इंजीनियर है, उसने उस बारे में लिखी थी कि उस समय काफ़ी चाथम जो है काफ़ी फ्लोरिशिंग मिल था और उसकी जो लकड़ी जो था एक 1925 में विमली नाम का एक जगह है इंग्लैंड में, वहाँ पे एग्जीबिशन किया गया उस लकड़ी को।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
जी, और चाथम सौ मील की तस्वीर भी आप 1925 में हमारे पास में उपलब्ध है।
तो उस दौरान जो लकड़ियाँ लाई जाती थी, कहाँ कहाँ से और कैसे लाई जाती थी?
देखिए, यहाँ से तो एक्सपोर्ट जहाज़ों के द्वारा एक्सपोर्ट होती थी, इंपोर्ट नहीं होती थी।
किया जाता था। हम्म।
चाथम तो एक्सपोर्ट का हब हो गया था और चाथम इतना एक्सपोर्ट का हब हो गया था कि आप बहुत सारे लोगों का एम्प्लॉयमेंट मिलने लग गए थे और वाइपर में जो जेल का निर्माण हुआ वहाँ पे काफ़ी लकड़ियों का इस्तेमाल होने लगा, सेलुलर जेल में लकड़ियों का इस्तेमाल होने लगा, तो वो सब चाथम एक्सपोर्ट करता था और चाथम से पूरे विश्व विख्यात हो गया था उस काल में।
हम्म। अच्छा।
आज उतना विश्व में के लोग कम जानते चाथम को जितना उस जमाने में जानते थे।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसे था चाथम। और चाथम के जो हैडो इलाका है वो भी काफ़ी डेवलप हो गया था। जो लिलीपुर आप देखेंगे, आप सुने होंगे लिलीपुर ये जगह है, तो ई ई लिली जो था चाथम सौ मिल का एक मैनेजर था।
हम्म। जी जी जी। अच्छा।
जी, तो उनके नाम से लिलीपुर है।
तो जी प्रणब जी, आज हम देखते हैं ना कि जगह जगह जो है ट्रॉली ट्रैक बना हुआ है, क्या इसके पीछे कोई इतिहास है?
जी जी, लोकोमोटिव की थी।
अच्छा।
दरअसल अंडमान में जंगल के जो इलाके हैं, जो खास लकड़ियों का इलाका होता है, उस इलाके से एक डिपोट तक लाना पड़ता था, तो लोकोमोटिव के थ्रू से लाया जाता था।
हम्म। जी।
जैसे कि हमारे शोलबे के वहाँ से कड़ाका चंग तक का लोकोमोटिव चलती थी, जो बिम्बलीगंज में भी देखने को मिलते थे।
हम्म हम्म। जी।
कई जगह पे आपको लोकोमोटिव देखने को मिलेंगे, उसके पटरियां देखने को मिलेंगी।
जी। जी, हम जानना चाहेंगे कि चातम सौ मील में जैसा कि हम जानते हैं काफ़ी पुरानी चीज़ें, काफ़ी पुरानी मशीनें रखी गई हैं, तो आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे?
जी। हम्म। देखिए, इस मशीन अब काफ़ी पुराने बदल दिए गए हैं, काफ़ी मशीन बदल दिए गए हैं, काफ़ी मशीन आज भी वैसे ही हैं।
जी जी।
जो आरा मिल का जो मशीन है काफ़ी पुरानी है, आप उसमें वो इंस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं उसमें, तो आज भी चल रहा है, इसीलिए ये यूनिक है।
अच्छा। जी।
जी
तो क्या पर्यटन के क्षेत्र में आपके अनुसार ये महत्वपूर्ण स्थान है?
बिल्कुल है।
जी।
ये दुनिया के सबसे पुरानी और सबसे बड़ी सौ मिल में से एक है, आज भी चलती है वो।
जी।
आज कहाँ 1870 का मेरे पास में रिकॉर्ड, उससे पहले से ही एक चाथम में शुरू हो चुका था। जब से लोग बसने लगे वहीं से लकड़ी का सब शुरू होने लग गए थे। तो इतना पुराना सौ मिल है तो इसका विश्वविख्यात भी रहा है और मशीनें लोगों को देखने को मिलते थे, लोग काम कर रहे हैं वो देखने को मिल जाती है।
हम्म।
वो वही पुरानी पटरियां आज भी हैं और जो लकड़ियों का शिफ्ट, और पड़ाक जो है विश्वविख्यात लकड़ी है, तो उसको भी उसके बारे में भी जानते हैं लोग।
जी जी जी। जी। हम्म।
काफ़ी कुछ यहाँ के जंगलों के बारे में जानते हैं, वहाँ पे म्यूजियम है और जापानीज टाइम में बॉम्ब गिरे थे, बॉम्ब पिट्स को भी देखते हैं लोग, थोड़ा सा रोमांचित हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये एक अच्छा ऐतिहासिक रूप से एक महत्वपूर्ण जगह है पर्यटन के।
जी। कहने का तात्पर्य है कि पर्यटक को ही नहीं बल्कि यहाँ रहने वाले लोगों को भी ये ज़रूरी हो जाता है कि वहाँ जाकर देखें इसके इतिहास के बारे में।
जी जी, ना सिर्फ इतिहास है, देखिए वहाँ पे जो मेमोरियल है, जो चाथम में अंडमान मेमोरियल है, क्योंकि चाथम ही वो जगह था जहाँ से 200 लोगों ने पहला एक पहला जत्था वहाँ पर आए थे अठारह सौ अट्ठावन में 10 मार्च के दिन में।
जी। अच्छा। जी जी।
उनके वंशज आज रह रहे हैं, तो उनके पूर्वजों को जो है वो लोग जाकर वहाँ पे चाथम में ही श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं हर दिन, हर साल 10 मार्च के दिन में।
हम्म। जी। अच्छा।
तो ये अंडमान डे मनाते हैं और अंडमान डे का सेलिब्रेशन चाथम द्वीप से शुरू होता है।
हम्म।
तो द्वीपवासियों के लिए भी ये एक पर्यटन का और श्रद्धांजलि का केंद्र है।
केंद्र है। अगर प्रणब जी हम बात करें आज़ादी की लड़ाई के महत्व के बारे में, तो चातम द्वीप जो है कैसे इसमें महत्वपूर्ण अपना स्थान रखता है?
जी। देखिए, चाथम द्वीप जो है अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता सेनानियों की कर्म भूमि रही है।
जी।
और जब अठा दस मार्च अठारह सौ अट्ठावन को 200 कैदी आए थे, तो उसके बाद में कुछ लोगों ने, क्योंकि वो प्रवृत्ति होती है, कैदी है तो भागने का प्रयास करेंगे ही, तो भागने का प्रयास किया।
हम्म। प्रयास करेंगे।
तो 18 मई के दिन में, मार्च में आए, मई के दिन में, 18 मई के दिन में इन कैदियों जब अंडमानी जंगल में तीर चलाने लगे तो ये लोग वापस आए, तो उसमें से 80 से ज़्यादा लोगों को एक ही दिन में सूली में लटका दिया जेपी वाकर ने।
हम्म। अच्छा। जिन लोगों ने भागने की कोशिश की थी।
जी, कुर्बानी, क्योंकि ये सब फ्रीडम फाइटर्स ही थे, क्योंकि मंगल पांडे के जो जो शुरुआत की थी उसके बाद जो सैनिकों ने जो विद्रोह किया, क्योंकि अंग्रेज तो कहेंगे कि म्यूटिनी है, हम कहेंगे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, तो ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के हीरोज थे ये लोग, और इनमें से ये लोग मारे गए, तो एक कुर्बानी की जगह भी है।
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
और उसके बाद तो चाथम और भी कैदी आते गए, उनकी कर्म भूमि रही है, वहाँ पे काम करते थे, रहते थे, तो वैसे करके जो है एक तीर्थ स्थल जो है बना हुआ है। तो वैसे करके स्वतंत्रता संग्राम से ये जुड़ा हुआ है, डायरेक्ट कनेक्शन है। और चाथम जो है उसके बाद में चाथम से रॉस आइलैंड शिफ्ट हो गया, रॉस में भी वो कैदी काम करते थे। चाथम ये ऐसा नहीं था कि रॉस में चले गए तो चाथम डिस्कनेक्टेड हो गया, चाथम तब भी कनेक्टेड था, चाथम तब भी कनेक्टेड था।
हाँ।
यहाँ के मिल में वो लोग काम किए हैं जो स्वतंत्रता सेनानी अठारह सौ सत्तर में भी रिकॉर्ड्स में है, उससे पहले भी वो मिल काम करती थी।
हम्म हम्म।
तो काफ़ी ये है, दिलचस्प है ये।
तो जापानी काल में जो बम्बार्टमेंट किया गया था, ये किस कारण से किया गया था?
जी, ये बहुत ही मौलिक है ये भी, जब हम चाथम की बात करते हैं तो, क्योंकि जापानीज जो थे जब 1942 में आ गए थे यहाँ पे, तो जापानीज ने चाथम में तो अपना डेरा डाला, सब जगह डाला।
जी। जी।
और एलाइड फोर्स जो थे, जो जापानीज के अगेंस्ट में, उन लोगों ने जो बम्बार्टमेंट के लिए चाथम को टारगेट रखना शुरू किया, क्योंकि चाथम एक जेटी इलाका भी था, चाथम एक फ्लोरिशिंग इलाका था।
अच्छा।
तो वहाँ पे एक जब पंद्रह अगस्त उन्नीस के दिन था, रक्षाबंधन का दिन था, संडे था, उस दिन एक चिंता मारू सीमेंट से लदा हुआ जहाज था, जापानीज जहाज, वो भी वहाँ पे बर्थिंग में था।
हम्म।
तो उस समय बमबारी हुई।
अच्छा।
जो पहला बम जो था जट्टी में गिरा, दूसरा डॉकयार्ड के पास में, तीसरा जो था उस समय एक दुकान थी एक लोकल स्थानीय व्यापारी की, कृष्णा स्वामी, उसके दुकान के पास में गिरा। तो इसमें अनगिनत लोग मारे गए, खासतौर पे स्थानीय लोग मारे गए, जो काम करने वाले लोग। जापानीज कम मारे गए, स्थानीय लोग मारे गए, काम करने वाले लोग मारे गए, और कई लोग, असंख्य लोग घायल हुए। किसी का पांव चला गया, किसी का हाथ चला गया, किसी का आंख चला गया। तो इन इंजोर्ड लोगों को, इन जो जख्मी लोगों को पाँच छः ट्रकों में भरकर मिडिल पॉइंट में जो आज हमारे जो बॉयज स्कूल है उसके पास में एक हॉस्पिटल थी उस समय, उस हॉस्पिटल में लाया गया, तो उनका ट्रीटमेंट किया गया।
अच्छा।
तो ये जो जो कुर्बानी है, आज भी पुराने लोग आज भी याद करते हैं कि जापान शासनकाल में चाथम में ये घटना भी घटी थी, जो रक्षाबंधन के दिन में। उसके बाद
तो इस घटना को घटने के पीछे कोई खास कारण रहा क्या?
जी देखिए, उस समय जो था, क्योंकि वर्ल्ड वार था, युद्ध काल था, युद्ध काल था तो दुश्मन दुश्मन पर वार करेगा ही।
हम्म हम्म। जी।
तो ये नेचुरल बात थी कि एलाइड फोर्स एक्सिस फोर्स पर अटैक कर रहा है, और चाथम जो है एक जट्टी इलाका है, तो जट्टी एयरपोर्ट ये सब तो हमेशा युद्ध काल में टारगेट होता है।
हम्म हम्म।
तो उस टारगेट चाथम जो है हमेशा कई बार बम गिरे हैं, ऐसे नहीं कि उस दिन ही गिरा था, कई बार बम गिरे हैं।
जी जी।
तो इतनी बड़ी क्षति जो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तैंतालीस को हुई थी, उससे आगे पीछे इतना बड़ी क्षति नहीं हुई थी जितनी क्षति उस दिन हुई थी।
हम्म। अच्छा। तो उस दौरान कैदियों को किस प्रकार की यातनाएं दी जाती थी?
जी कैदियों को देखिए, वो जब जापानीज आ गए तो जापानीज काल में तो कैदी नहीं थे, जो कैदी जो थे वो दूसरे नॉर्मल कैदी थे, क्योंकि फ्रीडम फाइटर्स नहीं थे।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
1938 में सब रिपाट्रिएट हो गए थे।
अच्छा।
तो उससे पहले की अगर मैं कहूँ तो उनको तो काफ़ी घोर यातनाएं दी जाती थी, काला पानी की सजा बोलते थे उनको, क्योंकि वो उसके जो मुख्य भूमि भारत में काला पानी ही मानते थे, अंडमान को लोग कम जानते थे, काला पानी जानते थे।
हम्म। जी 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 जी। हम्म। जी।
और जो यातनाओं का वृत्तांत आपको सुनने को देखने को मिलेंगे, आपको सेलुलर जेल में मिलेंगे। लेकिन ये जो सेलुलर जेल तो, तो उन्नीस सौ छह में हुआ है, उससे पहले ही यातनाओं का दौर शुरू हो गया था।
अच्छा।
वाइपर जेल बन गई थी 1867 में, वाइपर जेल बन गई थी।
अच्छा।
सेलुलर जेल 1906 में बना, लगभग 40 वर्ष पहले वाइपर जेल बन गई थी।
अच्छा।
तो वहां पे घोर यातनाएं दी जाती थी और लोगों को कीचड़ में, दलदल में काम करने को दिया जाता था। बेड़ियां लगी हुई थी, कई तरह के बेड़ियां होते थे, एक क्रॉस बार होती थी, एक चैन फेटर होती थी, इस तरह करके कैटेगरीज होती थी बेड़ियों बेड़ियों की।
तो ऐसे करके उनको यातनाएं तो शुरू से ही दी जाती थी, क्योंकि ये यातनाओं का ही माहौल था उस समय, और उसी माहौल के लिए ही अंडमान को चुना गया, पेनल सेटलमेंट, यानी कि पनिशमेंट सेटलमेंट।
हम्म। जी जी। बिल्कुल।
जी।
तो चाथम से जो रॉस आइलैंड तक का स्थानांतरण हुआ, वो क्यों हुआ?
जी। हाँ, ये आ, ये भी एक मौलिक प्रश्न है, क्योंकि चाथम जब वाकर आ गए थे तो कैदी तो आने लग गए थे, जहाज भर भर कर आने लग गए थे।
जी।
उसके बाद में भी महिला कैदी भी 1860 के पास आसपास आने लग गए थे।
जी।
तो अठारह से ये दौर शुरू हुआ। तो लेकिन बहुत जल्दी पता चल गया कि चाथम में पानी की कमी है।
हम्म हम्म।
तो पानी की कमी में बाद में इन लोगों ने एक सर्वे किया तो रॉस आइलैंड में पानी मिला। आज भी आप जाएंगे तो एक बीच में एक आपको जो पहाड़ी के जो चोटी पे आपको एक तालाब मिलेंगे, तो वो तालाब वगैरह की खोज उन लोगों ने की।
जी।
तो बहुत जल्दी उन लोगों ने उस समय शुरुआत में क्या करते थे तो बीस बीस ढोल या ड्रम में वो लोग पानी लाते थे, कैदियों को भेजकर पानी लाते थे। फिर जेपी वाकर ने प्रपोजल दिया कि क्यों ना रॉस को ही हेडक्वार्टर बनाया जाए। तो उसके बाद में चाथम से रॉस आइलैंड जो है शिफ्ट हो गया। लेकिन चाथम में कामकाज चलता था, सब कुछ चलता था, लेकिन रॉस आइलैंड हेडक्वार्टर शिफ्ट हो गया। और उसके बाद में दूसरे स्टेशंस, कन्विक्ट स्टेशन स्टेशंस होते थे, क्योंकि जब रॉस से कैदियों को लाते थे मुख्य भूमि भारत, जैसे फोनिक्स बे है, जैसे कि आपके एबरडीन है, इस जगह पे कुछ रास्ते बनाए जाते थे, दलदलों को भरा जाता था। तो बार बार इन कैदियों को रॉस आइलैंड से यहाँ लाना, यहाँ से रॉस आइलैंड ले जाना, तो काफ़ी दिक्कत वाली बात थी। तो क्यों ना यहीं पे कन्विक्ट स्टेशन बना देते थे।
अच्छा।
तो वहीं पे रहते थे, बैराक्स में रहते थे, काम करते थे, वापस बैराक में आते थे। काम में जाते थे, दलदल में बीमार थे, क्योंकि खाना ठीक से नहीं मिलता था, बीमारी और अतिरिक्त काम करवाया जाता था।
हम्म हम्म।
जो लोग मरखप जाते थे उनका नाम क्रॉस कर दिया जाता था, उनका कोई नाम निशान नहीं होता था। ऐसे करके अनगिनत लोग जो है, लोगों की हमारे पास में आज लिस्ट नहीं है, लेकिन इतना तो हमारे पास में नैरेटिव है कि क्या हुआ था उस समय।
जी। प्रणब जी, आप एक इतिहासकार हैं, आपने इतने सारे द्वीपों का दौरा किया है, सर्वे किया है, तो आपके अनुसार आपको क्या लगता है कि इस स्थान की ऐसा क्या महत्व है कि आज भी आज़ादी के बाद भी लोग इसको इतना मानते हैं, इतना जानते हैं?
देखिए, एक तो अंडमान जो आइलैंड्स है, ये जो एक आइलैंड नहीं है, कई आइलैंड्स है और कई आइलैंड्स की अपनी अपनी भूमिका है।
जी जी जी।
कुछ आइलैंड नैसर्गिक सुंदरता के लिए मशहूर है, कुछ आइलैंड्स अपने हाँ, और कुछ आइलैंड्स ऐतिहासिक घटनाओं के कारण है।
बिल्कुल। जी। बीचेस के लिए। बिल्कुल।
तो मैं एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा आज की इस वार्ता में कि चाथम द्वीप के बारे में तो लोग कहते हैं, एक और चाथम द्वीप है। मैं कहना चाहूँगा कि जब शिफ्ट हुआ था यहाँ से पोर्ट कॉर्नवालिस, नॉर्थ अंडमान, वहाँ पे भी चाथम द्वीप था।
हम्म हम्म।
आज वो आज भी वहाँ पर है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं उस चाथम द्वीप के बारे में।
कहाँ पर?
ये हमारे डिगलीपुर के पास में है जी।
अच्छा।
आज भी चौथा चाथम है, आज भी रॉस द्वीप है, आज भी एरियल बे है जो ब्लेयर के जहाज के नाम पर था। तो ऐसे बहुत सारे हैं कि पर्यटकों को और आगे जाना चाहिए और हमें भी द्वीप प्रशासन को और हमको भी मिलकर इसके लिए प्रचार प्रसार करनी चाहिए कि और भी और भी जगह है। जितनी जगह है वो तो लोगों के लिए काफ़ी कम पड़ गया है, क्योंकि वो दस दिन के लिए आते हैं तो मैं कहता हूँ कि दस दिन कम है, आपको कम से कम एक महीने रहना चाहिए, पूरा एक्सप्लोर करना होगा तो। तो वैसे टूरिस्ट के लिए असंभव नहीं होता है ज़्यादातर तो, लेकिन जगह बहुत है यहाँ पे देखने और जानकारी प्राप्त करने के लिए।
जी। हम्म। तो आपके अनुसार प्रशासन को ऐसी कौन-कौन से कदम उठाने चाहिए जिससे कि पर्यटकों को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में जानने का और ज़्यादा मौका मिले?
देखिए, प्रशासन को दो कैटेगरी में स्थानों को चुनकर उसका प्रचार प्रसार करना चाहिए। एक तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को लेकर, दूसरा नैसर्गिक सुंदरता को लेकर।
जी। जी।
तो ऐसी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को लेकर भी प्रशासन को इसमें और एक्सप्लोरेशन काम करना चाहिए। इसमें काफ़ी जगह है जो अभी पर्यटन जाते नहीं, पर्यटक जाते नहीं है। जैसे कि होप टाउन के पास में एक्विडक्ट है जी, वो प्राचीन एक कला है, वो इंजीनियरिंग कला है जिसमें पानी को जंगल के भीतर से लाया गया है जट्टी तक का, उसको एक्विडक्ट कहते हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
जैसे हम्पी है, हम्पी में भी वो पुरानी कला देखने को मिलती थी, तो उस तरह का नमूना वहाँ पे देखने को मिलेंगे। उसी प्रकार से डिगलीपुर इलाका जो आइलैंड है, वो आइलैंड है, कुछ इला, इलाके हैं लेकिन कुछ मिलेंगे नहीं अवशेष, लेकिन उसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि है। करल्यू आइलैंड है जहाँ पे रांची सेटलमेंट हुआ था 1918 में, जहाँ पे पहला चर्च वहाँ पे हुआ था, तो रांचियों का वो तीर्थ स्थल है। तो ऐसे कई आइलैंड्स हैं, लेकिन क्या है कि पर्यावरण की दृष्टि से वाइल्ड लाइफ को क्षति ना पहुंचे, डिस्टर्बेंस ना हो, काफ़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। कुछ आइलैंड को जब हम खोलते हैं तो दस बार सोचना पड़ता है कि जब इस आइलैंड को पर्यटकों के लिए खोलेंगे तो उसकी क्या दशा दिशा होगी, उसके क्या परिणाम होंगे, अच्छे परिणाम और दुष्परिणाम होंगे, तो सोचना पड़ता है प्रशासन को भी।
जी।
जी
डॉक्टर प्रणब जी, चलते चलते इस कार्यक्रम के माध्यम से जो हमारा चाथम द्वीप है उसके बारे में आप हमारे पर्यटकों को, खास करके हमारे द्वीप समूह के जो लोग आपको देख रहे हैं, आप उनको क्या कहना चाहेंगे?
जी। मैं यही कहूँगा कि अंडमान में खासतौर पर स्थानीय लोगों को, क्योंकि मैं भी स्थानीय हूँ, तो मैंने जो अनुभव किया है, मैंने देखा है कि यहाँ के स्थानीय लोग अपने परिवारों को लेकर बहुत कम जाते हैं।
बिल्कुल।
पर्यटक आकर आकर चले जाते हैं, पूरी जानकारी लेकर चले जाते हैं, लेकिन स्थानीय लोग जाते नहीं हैं। आज जाएंगे कल जाएंगे, लेकिन ये भी महत्वपूर्ण विषय है, ये भी ये जानना चाहिए, हमें अपनी पृष्ठभूमि को जानना चाहिए, आदर सम्मान रखना चाहिए। और चाथम द्वीप जो है एक पवित्र स्थल है। अगर यहाँ के लोकल लोगों के, अगर उनके पृष्ठभूमि से, उनके दृष्टिकोण से अगर हम मानते हैं तो, और ऐतिहासिक महत्व तो है ही, और बहुत सारी चीज़ें वहाँ देखने को है। जब आप आरा मिल में चलेंगे, किस तरह की गतिविधि होती है, लोग किस प्रकार के डेडिकेटेडली काम करते हैं, कितने पुराने बिल्डिंग्स हैं। और चाथम आरा मिल के बाद में आपके पश्चिम, उत्तर पश्चिम की दिशा में एक छोटा सा टेकरी है, वहाँ पे आज के पीसीसीएफ का घर है, वहाँ पे बंगला है और कुछ और पुराने मकान हैं।
हम्म। अच्छा।
वो मकान उस जगह पे ब्लेयर के टाइम में भी ऐसे मकान थे उसी जगह पर।
ये बड़ा दिलचस्प है। सत्रह सौ अस्सी नौ में भी वहाँ उसी जगह पर कुछ लोगों के रहने का था। और ये ये नीचे जो है मैदानी इलाका है जहाँ पे आज सौ मील है, तो वहाँ पे सौ मील हुआ करता था, वहाँ दूसरी गतिविधियाँ होती थी और रहने का स्थान वो टेकरी में होता था।
अच्छा,
तो लोग अगर उस दृष्टिकोण से उसको अगर जाए वहाँ पे पाँव रखे तो उनको और दिलचस्प लगेगा। तो जानना भी जरूरी है जी, घूमने के साथ साथ जानना भी जरूरी है।
अपने इतिहास के बारे में। तो डॉक्टर प्रणब कुमार सरकार जी, आपने आज चातम द्वीप के बारे में हमारे दर्शकों को उनके इतिहास के बारे में बताया। इसके लिए दूरदर्शन की पूरी टीम की ओर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, हम उम्मीद करते हैं कि आज के इतिहास के पन्नों से आपको चातम द्वीप का इतिहास अवश्य ही पता चला होगा। फिर मिलेंगे अगले कार्यक्रम में एक नए अतिथि के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।